हेलो एवरीवन, मैं हूं इंजीनियर Masum sir और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel engineer Masum sir mathematics में। देखिए प्यारे बच्चों, आज हम लोग प्रीवियस ईयर्स के objective question के ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं। यहाँ पे 2018 में आपका जो एग्जाम हुआ था पेपर वन एंड पेपर टू का, उसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव पूछे गए हैं Real Number से, वास्तविक संख्या से, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे Real Number, हिंदी में इसको वास्तविक संख्या बोला जाता है, वास्तविक संख्या। तो Real Number वास्तविक संख्या से जितने भी ऑब्जेक्टिव पूछे गए हैं 2018 के पेपर वन एंड पेपर टू के एग्जाम को मिलाकर हम लोग उसके क्वेश्चन को डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक में बोला जा रहा है दो तथा 2.5 के बीच अपरिमेय संख्या है। यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया है रूट ग्यारह, रूट फाइव, रूट बाईस पॉइंट फाइव और रूट बारह पॉइंट फाइव है। बोला जा रहा है कि दो और दो पॉइंट पाँच के बीच की अपरिमेय संख्या है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, मान लीजिए यहाँ पे आपको दो हो गया और यहाँ पे दो पॉइंट फाइव हो गया, तो रूट फोर का वर्गमूल क्या होता है, दो होता है। ये दो जो है रूट फोर का वर्गमूल होता है। रूट फोर का वर्गमूल क्या होता है आप लोग भी जानते हैं कि दो होता है। तो यहाँ पे बोला गया है कि दो तथा दो पॉइंट पाँच के बीच की अपरिमेय संख्या है। तो रूट ग्यारह का वर्गमूल तो नहीं जानते आप लोग, लेकिन रूट फाइव का वर्गमूल देखिए, रूट फोर का वर्गमूल जब यहाँ पे दो होता है तो यहाँ पे ना रूट फाइव कहीं यहीं पे होगा, यहीं पे कहीं रूट फाइव होगा। देखिए रूट फोर का वर्गमूल दो होता है तो रूट फाइव का वर्गमूल इससे थोड़ा सा ज़्यादा ना होगा, क्योंकि रूट फोर से रूट फाइव बड़ा है, तो दो और दो पॉइंट पाँच के बीच में रूट फाइव का वर्गमूल आता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट फाइव आंसर हो जाएगा इसका। वन का बी नंबर आपको ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दो तथा दो पॉइंट पाँच के बीच अपरिमेय संख्या है। तो रूट फाइव का वर्गमूल जब निकाल रहे हैं हम लोग तो दो और दो पॉइंट पाँच के बीच में आ रहा है, इसलिए इसका एक का बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दो नंबर में देखिए, दो नंबर में बोला जा रहा है यदि एन एक प्राकृत संख्या है तब रूट एन क्या होगा, रूट एन का वैल्यू क्या होगा। प्राकृत संख्या मतलब नेचुरल नंबर है, एन एक नेचुरल नंबर दिया गया है तो रूट एन का वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि हमेशा प्राकृतिक संख्या होगा, हमेशा अपरिमेय संख्या होगा, कभी प्राकृत संख्या तो कभी अपरिमेय संख्या होगा। हाँ यही होगा। यहाँ पे दो का सी करेक्ट हो जाएगा। क्यों होगा देखिए मैं यहाँ पे आपको कुछ एग्जाम्पल द्वारा समझाता हूँ।
यदि n एक प्राकृतिक संख्या है तो रूट एन का वैल्यू बोला जा रहा है। मान लीजिए रूट एन का वैल्यू हम अपने मन से कुछ भी रख सकते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पे 25 लेते हैं, यहाँ पे हम लोग 25 लेते हैं तो क्या मिलेगा हमको, 25 का वर्गमूल 5 मिलेगा। तो इसका वैल्यू कितना मिलेगा, 5 मिलेगा। तो 5 क्या है आपको, प्राकृतिक संख्या है। मान लीजिए यहाँ पे हम लोग 25 ले लिए थे, अब हम लोग यहाँ पे रूट थ्री लेते हैं, थ्री लिए तो रूट थ्री हो गया। रूट थ्री क्या है आपको, एक अपरिमेय संख्या है, इसका वर्गमूल नहीं निकलता है। तो देखिए कभी आपको प्राकृत मिल रहा है तो कभी आपको अपरिमेय मिल रहा है, तो इसीलिए कभी प्राकृतिक संख्या होगा तो कभी आपको अपरिमेय संख्या होगा, इसलिए आपको दो का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। फिर आइए हम लोग तीन नंबर को देखते हैं। तीन नंबर में बोला जा रहा है यदि प्रथम इतना अभाज्य संख्या का योग n है तो n हमेशा भाज्य होगा। किससे भाज्य होगा बोला जा रहा है आपको, क्या क्वेश्चन बोला जा रहा है देखिए मैं आपको समझाता हूँ। बोला गया है ना कि जो लिखा हुआ है तेरह हजार नौ सौ छियासी वह कितने से पूरे पूरे कट जाएगा, छः से कटेगा कि चार से कटेगा कि आठ से कटेगा कि किसी से नहीं कटेगा। तो आपको छः से पूरा पूरा कट जाएगा। आप लोग भाग देकर देख सकते हैं, मुझे मालूम है तो मैं आप लोगों को बता दिया। जो तेरह हज़ार नौ सौ छियासी है वह किससे डिवाइड होगा, किससे भाज्य होगा, कौन सा संख्या से, छः से होगा कि चार से कि आठ से होगा कि नौ, किसी से भी नहीं होगा। तो आपको छः से हो जाएगा। जब छः से इसमें भाग दीजिएगा ना तो ये पूरा का पूरा कट जाएगा। चार से दीजिएगा नहीं कटेगा, आठ से दीजिएगा नहीं कटेगा, इसलिए चार और आठ इसका आंसर नहीं होगा। इसका आंसर आपको छः होगा, छः से कट रहा है, इसलिए तीन का आपको ए नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर देखिए चार में क्या बोला जा रहा है, चार नंबर बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ये बार बार पूछा जाता है, आप लोग इसको अपने दिमाग में रख लीजिएगा। बोला जा रहा है x के पावर एन प्लस वन का एक गुणज एक्स प्लस वन है तो एन निश्चित रूप से क्या होगा, एक विषम पूर्णांक है, एक सम पूर्णांक है, या एक ऋणात्मक पूर्णांक है, या एक धनात्मक पूर्णांक है। अगर इंग्लिश में इसको बोला जाए तो एक विषम पूर्णांक, विषम पूर्णांक मतलब ऑड इंटीजर है, सम पूर्णांक मतलब इवन इंटीजर है, एक ऋणात्मक पूर्णांक मतलब निगेटिव इंटीजर है, एक धनात्मक पूर्णांक मतलब एक पॉजिटिव इंटीजर होगा। हाँ, तो याद रख लीजिएगा आप लोग मेरे प्यारे भाई और दोस्तों, एक धनात्मक पूर्णांक होता है, पॉजिटिव इंटीजर इसका आंसर होता है। आप लोग इसको अपने दिमाग में ही बैठा लीजिएगा, इसको याद ही कर लीजिएगा। चार नंबर जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है, एक्स के पावर एन का एक गुणा एक्स प्लस वन है तो एन क्या होगा, तो एक पॉजिटिव इंटीजर होगा, एक धनात्मक पूर्णांक होगा। तो आपको चार का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। देखिए हम लोग एक को कर लिए सोल्व, दो को कर लिए, तीन को भी कर लिए, चार को भी कर लिए। ये जितने भी क्वेश्चन है आपको दो हज़ार 18 के फर्स्ट सीटिंग एग्जाम में पूछा गया है, 2018 के फर्स्ट सीटिंग में, ये भी 2018 के फर्स्ट सीटिंग में, ये भी आपको 2018 के फर्स्ट सीटिंग में, ये भी 2018 के फर्स्ट सीटिंग में। देखिए 2018 के फर्स्ट सीटिंग में Real Number वास्तविक संख्या से टोटल आपको 5 प्रश्न पूछे गए हैं। हर साल यहाँ से 5 से 10 नंबर के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, सिर्फ आपको chapter 1 Real Number वास्तविक संख्या से। देखिए इससे पहले मैं 2 लेक्चर करा चुका हूँ, 2019 में जो आपको क्वेश्चन पूछा गया है, 2020 में भी जो पूछा गया है, फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग दोनों, 2019 के फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग तथा 2020 के फर्स्ट सीटिंग और सेकंड सीटिंग दोनों का मैं वीडियो बना के अपलोड कर चुका हूँ। Real Number के ऊपर 2 वीडियो और भी पीछे मैं बना चुका हूँ, जिसमें डिस्कशन किया गया है 2019 के प्रश्न को और 2020 के प्रश्न को। तो जो लोग भी वीडियो को ना देखे होंगे तो कृपया आप लोग डिस्क्रिप्शन में चले जाइएगा, आपको वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, आप लोग उसको देख लीजिएगा। और यह मेरा आपसे ओपन चैलेंज है, अगर इस वीडियो को आप देखते हैं और आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा तो मेरा पढ़ाना के कोई मायने ही नहीं रहेगा। एकदम क्वेश्चन आना तय है तो तय है। हर साल Real Number वास्तविक संख्या से 5 से 10 नंबर के सिर्फ ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जा रहे हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, अगर मेरा यह आप लेक्चर कर लेंगे, सारे वीडियो देख लेंगे, तो 5 से 10 ऑब्जेक्टिव को सिर्फ देखते देखते कलम उठाने की भी जरूरत ना पड़ेगी, आप सॉल्व कर दीजिएगा। यह मेरी आपसे गारंटी है। चलिए आइए विषय वस्तु पर ध्यान देते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है 5 नंबर में, ये भी आपको 2018 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है। संख्या 0.32 ऊपर में बार लगाया गया है, इसको रेकरिंग बोलते हैं। 32 को p बाई क्यू के रूप में, जहां p q पूर्णांक है, इंटीजर है और q का वैल्यू 0 नहीं है, क्योंकि यहाँ पर अगर q का वैल्यू 0 हो जाएगा तो ये तो अपरिभाषित हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा, लिखा जा सकता है। तो देखिए इस 5 नंबर प्रश्न को बताने से पहले मैं आपको यहाँ एक्स्ट्रा लिखा हूँ। देखिए एक्स्ट्रा मतलब अपने मन से आपको ये बता रहा हूँ, क्योंकि आपके एग्जाम में ये 2 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। यह आपको 2 नंबर में एक बार पूछा जा चुका है कि 2.47 को p बाई क्यू के रूप में लिखना है। तो देखिए लिखने का क्या तरीका है मैं आपको बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे ऐसे लिखा हुआ है कि 2.47 ऊपर में आपको रेकरिंग लगाया गया है, बार लगाया गया है, और इसको बोला जा रहा है कि p बाई क्यू के रूप में लिखना है। और p बाई क्यू किसका रूप होता है, तो परिमेय संख्या का रूप होता है। इसको परिमेय संख्या के रूप में लिखना है। तो देखिए कैसे लिखते हैं, ध्यान दीजिएगा आप लोग। ये जो लिखा हुआ है उसको यहाँ पे लिख दीजिए, दो सौ सैंतालीस लिख दीजिए और माइनस लिख दीजिए, माइनस। अब देखिए पॉइंट के पहले कितना अंक है, तो एक अंक है, और क्या है, दो है, तो इसमें सब माइनस हो जाता है। ये पॉइंट याद रखिएगा, टोटल जितना है यहाँ पे सबको लिख देना है। तो यहाँ पे टू फोर सेवन मतलब दो सौ सैंतालीस है, दो सौ सैंतालीस लिख दीजिए, और बीच में माइनस लगाना है, माइनस लगा लेना है, और देखना है कि पॉइंट से पहले क्या अंक है, जो अंक है वो माइनस के बाद चला जाता है। तो यहाँ पे दो है तो यहाँ पे दो उतर गया। अब देखिए कितने नंबर के ऊपर में बार लगा हुआ है, रेकरिंग लगा हुआ है, तो दो नंबर, दो नंबर है, पॉइंट के बाद दो नंबर है और दोनों के ऊपर में रेकरिंग बार लगा हुआ है, तो उतना नौ नीचे में आ जाता है, तो उतना नौ नीचे में आ जाएगा आपको। तो क्या हो जाएगा, दो सौ सैंतालीस में से दो जाएगा तो दो सौ पैंतालीस और बट्टे में निन्यानवे। देखिए पी बाई क्यू के रूप में यह आ गया, यही आपका आंसर हो जाएगा। देखिए कितना ईजी क्वेश्चन है और आपके दो नंबर के में पूछा जा चुका है, यह दो नंबर में एक बार पूछा जा चुका है। बोला गया था 2.47 को p बाई क्यू के रूप में लिखे, तो कैसे लिखेंगे, 2.47 टोटल लिखना है, जितना यहाँ पे है सबको यहाँ पे उतार देना है, माइनस दे देना है, और पॉइंट के पहले कितना अंक है और क्या है, तो दो है तो दो लिख दीजिए, और बट्टा में जितने अंक के ऊपर रेकरिंग लगा रहेगा, बार लगा रहेगा, उसको लिख देंगे। तो यहाँ पे सैंतालीस है, दो अंक के बाद है तो नौ नौ यहाँ पे दो उतर जाएगा तो कितना हो जाएगा, दो सौ सैंतालीस में तो दो जाएगा तो कितना, दो सौ पैंतालीस, और बट्टे में निन्यानवे पी बाई क्यू के रूप में आ गया, यही आपका आंसर हो जाएगा। और ध्यान दीजिए, आइए हम लोग पाँच नंबर को देखते हैं। बोला गया है संख्या जीरो पॉइंट थ्री टू को पी बाई क्यू के रूप में लिखना है, तो यहाँ पे इस बार जीरो पॉइंट थ्री टू के ऊपर बार दिया गया है, तो क्या बताया था, टोटल है उसको लिख दीजिए, तो जीरो थ्री टू हो गया, टोटल यही ना लिखा हुआ है जीरो थ्री टू, ये जीरो पहले लिखिए या ना लिखिए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है इस बार, और माइनस जीरो है, जीरो घटाएंगे और कितने अंक के बाद लगा था, दो अंक के बाद दो नौ आ जाएगा, तो देखिए बत्तीस में से जीरो जाएगा तो कितना होगा, बत्तीस रह जाएगा, और बट्टा में नौ नौ बत्तीस बट्टा निन्यानवे आंसर है। देखिए तो कहाँ पे दिया गया है, ए में बी में बत्तीस बाई निन्यानवे, देखिए सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा आपको, पाँच का ऑप्शन नंबर सी एकदम करेक्ट हो जाएगा, पाँच का सी आपको आंसर करेक्ट हो गया। तो देखिए प्रीवियस ईयर्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मैं डिस्कस कर रहा था, Real Number वास्तविक संख्या से जितने भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं मैं सभी को डिस्कस कर रहा था। आपके 2018 में पेपर वन एंड पेपर टू हुआ था, प्रथम पाली और सेकंड पाली का एग्जाम होता है आजकल। तो प्रथम पाली और सेकंड पाली में जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे गए हैं Real Number वास्तविक संख्या से, मैं सबको यहाँ पे डिस्कस किया। ये आपको पार्ट वन का था, अब इसके जस्ट बाद हम पार्ट टू को स्टार्ट करेंगे। ध्यान दीजिएगा आप लोग, पार्ट टू के क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे। अब चलिए यहाँ पे हम लोग 2018 के द्वितीय पाली के प्रश्न को अब डिस्कस करने जा रहे हैं। आप लोग ध्यान से देखिएगा, सभी के सभी प्रश्न आपको Real Number वास्तविक संख्या से बिलोंग करते हैं। इससे जस्ट पहले मैंने बताया 2018 के प्रथम पाली में जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे गए थे Real number से, वास्तविक संख्या से। अब हम 2018 के द्वितीय पाली के ऑब्जेक्टिव प्रश्न को डिस्कस करने जा रहे हैं। यहाँ पे टोटल एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए मैंने आपको बता ही दिया कि हर साल यहाँ से सात से दस नंबर के ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जा रहे हैं, सिर्फ chapter 1 से, Real number वास्तविक संख्या से। तो आप लोग पूरे अपने कंसेप्ट को क्लियर कर लीजिए। मैं बहुत ही अच्छा से और बहुत ही डिटेल में यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ, सिर्फ आप लोग ध्यान से देखिएगा, आपके दिमाग में बैठ जाएगा। देखिए यहाँ पे एक नंबर में बोला जा रहा है संख्या रेखा, इंग्लिश में नंबर लाइन बोलते हैं। संख्या रेखा पर प्रत्येक बिंदु प्रदर्शित करता है एक वास्तविक संख्या या एक प्राकृतिक संख्या, एक परिमेय संख्या, एक अपरिमेय संख्या। मान लीजिए आपको ये नंबर लाइन हो गया, यहाँ पे होता है माइनस अपरिभाषित, यहाँ पे प्लस अपरिभाषित, माइनस अनडिफाइंड होता है, यहाँ प्लस अनडिफाइंड होता है। तो देखिए बोला जा रहा है कि संख्या रेखा पर प्रत्येक बिंदु प्रदर्शित करता है एक वास्तविक संख्या। तो आप जानते हैं कि वास्तविक संख्या जो होता है, इस पे आप कोई भी नंबर लिख दीजिए, फोर बाई फाइव जीरो लिख दीजिए, माइनस रूट थ्री लिख दीजिए, four by three minus four by three, कुछ भी इस पे लिख दीजिए। तो नंबर लाइन पे जो भी संख्या को हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दर्शाते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, Real number, वास्तविक संख्या बोलते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा, वास्तविक संख्या ना हो जाएगा। यहाँ पे वन का एक करेक्ट हो जाएगा आपको, एक वास्तविक संख्या होता है। नंबर लाइन ले लीजिए, उस पर कुछ भी लिख दीजिए, आपको जो दिमाग में आता है वो लिख दीजिए। वन निगेटिव में लिख दीजिए, पॉजिटिव में लिख दीजिए, फ्रैक्शन बट्टा में लिख दीजिए, भिन्न में लिख दीजिए, रूट में लिख दीजिए, सबके सब आपको Real number वास्तविक संख्या होते हैं। इसका रेंज होता है माइनस इन्फिनिटिव से लेकर प्लस इन्फिनिटिव, मतलब माइनस परिभा माइनस अपरिभाषित से लेकर प्लस अपरिभाषित तक। तो देखिए वन का एक करेक्ट हो जाएगा। दो नंबर में देखिए सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो सोलह कमा बीस कमा चौबीस से भाज्य हो, प्रत्येक से भाज्य हो। देखिए इनमें 240 दिया गया, इसमें 1600 दिया गया, इसमें 2400 दिया गया, इसमें 3600। बोला जा रहा है कि इसमें से कौन सा संख्या है जो 16 से भी उसमें भाग लग जाए पूरा पूरा, 20 से भी भाग लग जाए पूरा पूरा, और 24 से भी भाग लग जाए पूरा पूरा। तो आपको भाग करके देखना होगा। तो देखिए 240 ही है पहला संख्या, 16 से जब भाग कीजिएगा इसमें 16 से, तो देखिए 16 से एक बार में जाएगा तो 16 से 8 मिलेगा, अस्सी, सोलह पाँच अस्सी हो गया। 20 से कीजिएगा तो 20 से कहीं 20 हो गया, 20 चार मिला, बीस मिला चालीस हो गया। 24 से कीजिएगा तो 24 से कहीं 24, हाँ देखिए 16 से भी 240 में भाग जा रहा है और 20 से भी लग जा रहा है और आपको 24 से भी लग जा रहा है। तो दो का ही आपको ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यही ना बोला गया सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो 16, 20 और 24 तीनों से विभाज्य हो। तो 240 में 16 से भी लग जा रहा है, 20 से भी लग जा रहा है और 24 से भी लग जा रहा है। तो दो का ही आपको करेक्ट हो गया। तीन नंबर में देखिए संख्या इतना को पी बाई क्यू के रूप में लिखे। देखिए 2018 का जो फर्स्ट सीटिंग का क्वेश्चन बताया उसमें दो क्वेश्चन इसी टाइप के बताया। देखिए फिर यहाँ पे रिपीट कर दिया है। इसको बनाने का मैं तरीका बताया आपको, इसको बनाने का मैं आपको तरीका बताया। क्या तरीका था बाबू, यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है टू थ्री पॉइंट फोर थ्री, यहाँ पे तेईस पॉइंट फोर थ्री को आपको पी बाई क्यू के रूप में लिखना है। तो मैं क्या बताया था, टोटल जितना है सबको लिख दीजिए, टू थ्री फोर थ्री है ये आपका टोटल जितना है सबको लिख देना है। यहाँ पे टोटल टू थ्री फोर थ्री है, टोटल लिख दीजिए, माइनस लिखना है, माइनस पॉइंट के बाद जो भी है उसको माइनस कर लीजिए। पॉइंट से पहले क्या है, तेईस है, तेईस को इसमें माइनस कर लेना है। और क्या बताया था, जितने भी नंबर के ऊपर आपको बार लगा हुआ है उतना नौ नीचे में आ जाएगा। तो जब यहाँ से माइनस करेंगे तेईस तिरालीस में से तेईस जाएगा तो तेईस बीस ना हो जाएगा, यहाँ पे तेईस बीस हो जाएगा। ध्यान दीजिए, तीन तीन जीरो हो गया, चार में से दो गया दो हो गया, बट्टा में निन्यानवे, यही आपको तो आंसर हो गया तेईस बीस बाई नब्बे। कहीं पे दिया है देखिए, तो तेईस बीस बाई सॉरी निन्यानवे, हम्म देखिए आपको तीन का ए नंबर ही आपको करेक्ट हो गया। देखिए एक का ए था, दो का ए, तीन का ए, तीनों का ए करेक्ट हो गया। फर्स्ट का भी ए था, सेकंड का भी ए है और थर्ड का भी ए है। आगे देखिए क्या होता है, बोला गया है चौंसठ के वर्गमूल को चौंसठ के घनमूल से भाग देने पर मान क्या होगा। चौंसठ का स्क्वायर बोला गया है और क्यूब बोला गया है कि चौंसठ का स्क्वायर को चौंसठ के क्यूब से भाग देने पर क्या मिलेगा। आइए निकालते हैं। तो चौंसठ का वर्गमूल क्या होता है, चौंसठ का वर्गमूल हम लोग जानते हैं कि आठ होता है। चौंसठ का वर्गमूल क्या होता है बाबू, तो आठ होता है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ चौंसठ का वर्गमूल आपको क्या होगा, तो आठ होगा यहाँ पे। और चौंसठ का घनमूल क्या होता है, तो चार होता है। और चौंसठ का आपको घनमूल क्या होता है बाबू, तो चार होता है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, क्योंकि चार चौका सोलह, सोलह चौका चौंसठ, घनमूल मतलब तीन बार क्यूब, इंग्लिश में उसको घनमूल, सॉरी हिंदी में घनमूल है, इंग्लिश में क्यूब मतलब तीन बार। तो चौंसठ का घनमूल क्या होगा, चार होगा। और चौंसठ का वर्गमूल क्या होगा, तो आठ होगा। तो वही बोला गया है कि चौंसठ के वर्गमूल को, वर्गमूल कौन है भाई, तो वर्गमूल आठ है, आठ है। लिखिए यहाँ पे आठ को, को चौंसठ के घनमूल से भाग देने पर, भाग घनमूल कितना आया है, चार आया, भाग दीजिए, चार दूना के आठ, दो बार में गया है, तो क्या मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर ए में चौंसठ है और बी में दो है, दो मिल रहा है ना, तो आपको चार का बी आपको सही है। देखिए यहाँ पे सेम पांच नंबर क्वेश्चन मैं आपको बताया था कि नहीं बताया था, 2018 के फर्स्ट सीटिंग का जो बता रहा था उसमें सेम क्वेश्चन था कि नहीं, कि x के पावर n और प्लस वन का एक गुणज x प्लस वन है तो n क्या होता है, n हमेशा एक धनात्मक पूर्णांक होता है, एक धनात्मक पूर्णांक होता है।
देखिए हर साल सेम क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट किया जा रहा है। यहाँ पे x के पावर n प्लस वन का एक गुणज x प्लस वन है, तब n हमेशा क्या होता है, धनात्मक पूर्णांक होता है, पॉजिटिव इंटीजर्स होता है। पाँच नंबर भी देख लिए, चार नंबर देख लिए, तीन नंबर देख लिए, दो देख लिए, एक नंबर देख लिए। अब छः नंबर में देखिए बोला गया है रूट दस है और गुने रूट पंद्रह बराबर है, किसके बराबर है? ऑप्शन यहाँ पे चार को दिया गया। आइए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे आपको रूट दस दिया गया है और गुने रूट पंद्रह दिया गया है और बोला जा रहा है यह किसके बराबर है। आइए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे ऐसे इसको लिख सकते हैं रूट दस गुने पंद्रह इसको लिख सकते हैं। जैसे ही लिखेंगे रूट दस गुने रूट पंद्रह है, गुने रूट पंद्रह किसके बराबर है, तो लिखे हैं रूट दस गुने रूट पंद्रह। तो फॉर्मूला होता है रूट ए गुने रूट बी बराबर होता है रूट ए बी होता है। तो देखिए यहाँ पे दोनों का आपस में गुना करके यहाँ लिख दीजिए, तो रूट दस गुने रूट पंद्रह दोनों को एक ही रूट में ला दिए तो पंद्रह दहा के एक सौ पचास हो गया है। और एक सौ पचास का वर्गमूल निकाल के देखिए कितना आता है। जब एक सौ पचास का हम लोग निकालेंगे यहाँ पे एक सौ पचास का दो से जाएगा, कितना बार में जाएगा तो पचहत्तर बार में गया, फिर तीन से जाएगा, तीन एक दूना के छः या तीन पचे पंद्रह आ पाँचा पच्चीस, तो कितना हो गया फाइव स्क्वायर गुने थ्री गुने टू, तो पचास पच्चीस और रूट सॉरी पाँच रूट सिक्स ना हो गया, पचास पच्चीस बोल रहे हैं, पाँच रूट सिक्स आ रहा है। देखिए तो ऑप्शन कहीं पे मैच कर रहा है, हाँ यहाँ छः का ए करेक्ट हो गया। देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में ही दिया गया है फाइव रूट सिक्स। यहाँ पे देखिए कितना इंटरेस्टिंग बात है, वन का ए था, टू का भी ए, थ्री का ए था, फोर का भी आपको बी हो गया था सिर्फ, नहीं तो यहाँ पे सिक्स का भी यही आपको ऑप्शन करेक्ट है। क्या बोला गया था कि रूट दस गुने रूट पंद्रह किसके बराबर है, तो रूट दस गुने रूट पंद्रह, तो दोनों को एक रूट में लेके चले गए, डेढ़ सौ मिला, डेढ़ सौ का वर्गमूल निकाला तो आ गया पाँच और रूट सिक्स आ गया, आंसर हो गया। अब सात नंबर में देखिए क्या बोला जा रहा है, सात का देखते हैं कौन सा करेक्ट होता है। बोला गया है सिक्स एक्स के पावर फोर वाई तथा बारह एक्स वाई का मसा ज्ञात करना है। बाबू यहाँ पे मसा ज्ञात करना है, ध्यान दीजिएगा। मसा मतलब क्या होता है, एच सी एफ ज्ञात करना है। एच सी एफ मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। जो आपको एच सी एफ है, एच सी एफ का फुल फॉर्म क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। मसा इसको हिंदी में बोलते हैं महत्तम समापवर्तक। तो बोला गया है आपको कि सिक्स एक्स के पावर फोर, सिक्स एक्स के पावर फोर वाई कॉमा बारह एक्स वाई का आपको मसा निकालना है बाबू, ध्यान दीजिएगा। सिक्स एक्स के power four Y sorry six x के पावर फोर वाई तथा बारह एक्स वाई का मसा निकालना है। मसा मतलब जो दोनों में कॉमन हो, जो दोनों में कॉमन हो उसी को हम लोग मसा एच सी एफ बोलते हैं। देखिए दोनों में क्या कॉमन मिल रहा है, इसमें सिक्स है, इसमें बारह है, छः यहाँ से कॉमन निकाल सकते हैं, छः दूनी बारह हो जाएगा। इसमें चार गो एक्स है, इसमें एक गो एक्स है, तो एक गो एक्स निकाल सकते हैं, एक गो वाई है, एक वाई, तो एक वाई भी निकाल सकते हैं। आइए निकालते हैं, यहाँ से सिक्स बाहर निकाल लिए, यहाँ पे चार गो एक्स है, यहाँ पे एक गो, तो एक गो एक्स बाहर कर लेंगे, यहाँ पे एक गो वाई है, यहाँ भी एक वाई, तो एक वाई निकाल लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या बच गया, छः तो गायब हो चुका है, एक चार गो था, एक गो निकाले हैं तो तीन गो बच गया, एक्स क्यू बच गया यहाँ पे, और यहाँ पे वाई भी गायब कर लिए हैं, यहाँ पे हम लोग वाई भी गायब कर लिए हैं, तो वाई तो गायब ही हो गया बाबू। इधर आपको क्या मिल रहा है, छः दूनी के बारह और टू मिल रहा है, हाँ टू। तो इससे मतलब नहीं है हमको क्या मिल रहा है, इससे थोड़ा ना मतलब है, क्या कॉमन आ रहा है उससे मतलब रखना है। तो कॉमन क्या आ रहा है, सिक्स कॉमन आ जाएगा, इन दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है तो सिक्स कॉमन निकल जाएगा क्योंकि छः दूनी के बारह होता है। यहाँ पे एक्स है, इसमें भी एक्स है तो एक्स बाहर निकल जाएगा, वाई है वाई है तो सिक्स एक्स वाई कॉमन आ रहा है, सिक्स एक्स वाई कॉमन आ रहा है, तो यही आपको क्या होगा, मसा हो जाएगा, यही आपका एच सी एफ हो जाएगा। देखिए कहाँ है, सिक्स एक्स स्क्वायर वाई है, सिक्स एक्स है, सिक्स यहाँ पे दिख रहा है आपको, सात का डी देखिए सिक्स एक्स वाई कॉमन निकल रहा है इन दोनों में से, तो यही ना मसा होता है, जो दोनों में कॉमन है उसको हम लोग मसा एच सी एफ बोलते हैं। तो देखिए प्यारे बच्चों, मैं आपको बहुत ही अच्छा तरीका से यहाँ पे एक्सप्लेन किया, बहुत ही बेहतरीन ढंग से मैं आपको समझाया, आपके दिमाग में जाके ये बैठ जाना चाहिए। मैं इतना अच्छा से आपको समझा दे रहा हूँ, एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ हर एक बात को तोड़ के कि आपके दिमाग में जाके बैठ जाना चाहिए। देखिए आज हम लोग डिस्कस किए 2018 के प्रथम पाली और द्वितीय पाली के जितने भी objective question पूछे गए थे वास्तविक संख्या के ऊपर, Real Number के ऊपर हम लोग उसको डिस्कस किए। इसमें सेकंड पाली में सात क्वेश्चन था, जबकि प्रथम पाली में आपको पाँच क्वेश्चन, टोटल बारह क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए बाबू, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि हर साल आपके एग्जाम में पाँच से दस नंबर या आठ से दस नंबर बोलना भी बुरा नहीं है, इतने के क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं सिर्फ Real Number chapter 1 से, वास्तविक संख्या से। तो आप लोग इस वीडियो को बहुत ही अच्छा ढंग से देखिए, बार बार देखिए ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। और आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग इसको एक लाइक भी दीजिए और इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करें, जितने भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं और जितने भी आपको फेसबुक ग्रुप है सब में इसको शेयर मार दीजिए। और कमेंट अपना ज़रूर कीजिए, अपना फीडबैक दीजिए कि मैं कैसा पढ़ा रहा हूँ और आपको यह वीडियो कैसा लग रहा है और किस चैप्टर के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं। जिस भी चैप्टर के ऊपर आप वीडियो चाहते हैं ऐसे ही चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव का, तो आप हमको बता दें, मैं उसका वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। और एक बात, जो लोग भी 2019 और 2020 के क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस जो मैं किया उसको नहीं देखे होंगे तो कृपया आप लोग डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग उस वीडियो को देख लीजिए, आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। चलिए मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग।